हेलो एवरीवन, आज का हमारा topic है Aestivation. तो सबसे पहले हम जानते हैं, जानेंगे कि Aestivation क्या होता है। हम जानते हैं कि फ्लावर्स में सेपल्स और पेटल्स दो पार्ट होते हैं। पेटल्स उसके सबसे बाहर वाला पार्ट होता है जो कि ग्रीन कलर का होता है जनरली, और जो सेपल्स होते हैं वो flower को कलर प्रोवाइड करते हैं। जो भी हम देखते हैं कलरफुल फ्लावर्स वो उनके सेपल्स ही होते हैं। तो फ्लावर्स में जो पेटल्स और सेपल्स का अरेंजमेंट होता है उसको हम Aestivation कहते हैं। इस Aestivation के कई टाइप होते हैं, इसके जैसे कि वॉल्वेट, ट्विस्टेड, क्विनक्वेंशियल, इम्ब्रिकेट और वैक्सिलरी। ये पांच इस Aestivation के टाइप होते हैं। देखते हैं ये टाइप कैसे कैसे होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वॉल्वेट Aestivation की। इसमें क्या होता है, जैसे ये कोई सेपल का अरेंजमेंट है या पेटल, हम कोई भी अरेंजमेंट मान सकते हैं। इसमें ये, ये पांच पेटल्स हैं या फिर सेपल्स हैं, ये सब एक दूसरे से बिल्कुल, अ, सेम डिस्टेंस पे होते हैं और इनके बीच गैप होता है। ये एक ही रिंग पर होते हैं। इसको कहते हैं वॉल्वेट Aestivation। ये सबसे नॉर्मल और सिंपल टाइप का बोल सकते हैं हम इसे। इसका एग्जाम्पल है कैलोट्रोपिस। अब बात करते हैं ट्विस्टेड Aestivation की। इसमें क्या होता है, जैसे ये पांच सेपल है, इनमें सेपल का एक जो किनारा है वो बाहर की साइड होगा। ये जो है इसके ये बाहर की साइड है, लेकिन इस सेपल या पेटल की ये अंदर की साइड है, यानी कि एक किनारा बाहर और एक किनारा अंदर। सब में यही अरेंजमेंट होगा। देखिए इसमें एक बाहर एक अंदर, एक बाहर एक अंदर, एक बाहर एक अंदर, एक बाहर एक अंदर। तो इस टाइप के अरेंजमेंट को हम बोलते हैं ट्विस्टेड Aestivation। ये सेपल और पेटल किसी का भी हो सकता है। इसका एग्जाम्पल है हिबिस्कस। लेकिन ये सारे की सारे एक ही गोलाई में होते हैं, ऐसा नहीं है कि ये अलग-अलग रिंग पर होंगे, ये सब एक ही रिंग पर प्रेजेंट होंगे, लेकिन एक अंदर और एक बाहर की ओर होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्विनक्वेंशियल Aestivation। इसमें क्या होता है, एक सेपल या पेटल के दोनों किनारे बाहर होते हैं और एक और एक के अंदर होते हैं। ऐसा ही दो इधर भी होता है, इसके दोनों बाहर की साइड है किनारे और इसके दोनों अंदर की साइड है। ये देखिए, ये आमने सामने वाले दोनों बाहर की साइड है, ये आमने सामने वाले दोनों के अंदर की साइड है। इसके अलावा एक एक्स्ट्रा होता है तो उसका एक किनारा बाहर होता है और एक किनारा अंदर की साइड होता है। इस टाइप के Aestivation को हम कहते हैं क्विनक्वेंशियल Aestivation। और ये भी एक गोले में ही होता है, यानी कि एक गोल रिंग बनाता है, ऐसा नहीं है कि ये अलग-अलग रिंग पे प्रेजेंट हो। इसका एग्जाम्पल है मुराया।
नेक्स्ट हम बात करेंगे इम्ब्रिकेट Aestivation की। इसमें क्या होता है, एक सेपल के दोनों साइड, दोनों किनारे बाहर, एक के दोनों अंदर, बाकी के एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर, एक अंदर एक बाहर। उसमें क्विनक्विनशियल में क्या था, क्विनक्विनशियल में दो अंदर थे दो बाहर थे, जबकि इसमें है एक दोनों बाहर होंगे, एक के दोनों अंदर होंगे, बाकी सब अलग-अलग होंगे। एग्जाम्पल है इसका गुलमोहर और केसिया। नेक्स्ट है वैक्सिलरी Aestivation. ये मेन है, पी में पाया जाता है। ये पी का कैरेक्टरिस्टिक फीचर भी बोल सकते हैं। इसमें इसमें जो एक सेपल होता है वो इन सब सेपल्स की तुलना में बड़ा भी होता है और ये जो इसके दोनों जो किनारे हैं वो बाहर होते हैं। बाकी ये जो लेफ्ट राइट वाले सेपल्स हैं इनके एक किनारे अंदर की ओर एक बाहर की ओर, एक अंदर की ओर एक बाहर की ओर होता है। और ये जो नीचे वाले सेपल्स होते हैं इनके एक किनारा अंदर की ओर होता है, एक किनारा, और नीचे के दोनों किनारे जो है वो आपस में फ्यूज होते हैं। इस टाइप के Aestivation को हम कहते हैं वैक्सिलरी Aestivation और ये एग्जाम्पल है इसका पी। सो।